देखिए, बिहार बिजली विभाग का आपको जो है सिलेबस तो पता ही चल गया होगा, लेकिन इस वीडियो में मैं ये बात बताऊंगा कि आपको कौन-कौन से टॉपिक और कौन-कौन से सब्जेक्ट पर सबसे ज़्यादा जोर देना होगा जिससे कि आपका जो है मैक्सिमम मार्क आ सके, सबसे ज़्यादा मैक्सिमम मार्क आप ला सके। अब अगर आपने अभी तक कुछ नहीं पढ़ा है तो सारा टॉपिक पढ़ने का ज़रूरत नहीं है, कुछ टॉपिक पर ज़्यादा जोर दीजिए जिससे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ ये आपको इलेक्ट्रीशियन वालों के लिए, जो इलेक्ट्रिकल ट्रेड वाले हैं इनके लिए, इलेक्ट्रीशियन वालों के लिए ये वीडियो है। तो देखिए इनका जो ट्रेड से जो है यहाँ पर देख सकते हैं तीन तीन टाइप के, एक मोटर से क्वेश्चन आएगा, एक वाइंडिंग वायरिंग और केबलिंग से क्वेश्चन आएगा। और यहाँ पर देखिए अनदर जो टॉपिक है ये सारे आपके इनसे रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं मोटर से आपके तीन तीन चीज़ आएगा, एक सिंगल फेज मोटर, एक सिंक्रोनस मोटर और एक थ्री फेज मोटर। फिर वाइंडिंग वायरिंग से बात करें तो industrial wiring, underground cabling, machine control, cabinet control panel, layout, assembling and wiring, ये आपको आएगा transformer winding, AC machine winding और डीसी मशीन वाइंडिंग। और जब अनदर दूसरे टॉपिक की बात करें तो यहाँ पर alternator, circuit breaker, domestic appliances, power generation, transmission, thermal, DC and AC drive, ये सारे इंपॉर्टेंट है। लेकिन मैं आपको बता दूं ये तीनों टॉपिक पावर जनरेशन, ट्रांसमिशन और थर्मल, ये तीनों टॉपिक जो है इससे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये तीनों टॉपिक जो है आप क्लियर क्लियर में रखिएगा। फिर आपका जो आता है ये आपका आता है अंडर अंडरग्राउंड केबल से, और यहाँ पर जो है three phase motor, three phase motor से काफ़ी बार क्वेश्चन पूछे गए हैं थ्री फेज मोटर से। यानी कि इन सबको मैं एक नंबर नाम दे दूं, ये आपको सबसे ज़्यादा करने हैं। इसको मैं एक नंबर कह दूं और इसको भी मैं एक नंबर कह दूं, तो ये सब आपको बहुत बढ़िया से पढ़ना है। फिर मैं दो नंबर पे आता हूं, मतलब इसके बाद कौन सा सबसे ज़्यादा आता है तो वो है आपका डोमेस्टिक अप्लायंसेस, यहाँ पर दो लिख देते हैं। फिर आता है एसी वाइंडिंग और डीसी वाइंडिंग, ये आपका दो नंबर हो गया। और इसमें से आपका आता है सिंगल फेज मोटर, ये आपका दो नंबर हो गया। अगर आप ये सारे टॉपिक को क्लियरली बहुत अच्छे से पढ़ लेते हैं, और एक जो है डीसी और एसी ड्राइव, ये भी आपका बहुत अच्छे से आता है। ये सारा जो मैंने अभी टॉपिक बताया इसको आप कर लेंगे तो आपका जो 50 नंबर का ट्रेड में पूछता है इसमें आपको 40 से लेकर 45 नंबर तक आराम से आ जाएंगे, अगर आपने ये सारे जो टॉपिक मैंने अभी बताए वो कर लिया तो। अब बात कर लेते हैं आपको किस किस सब्जेक्ट पर सबसे ज़्यादा ध्यान देना होगा। तो देखिए इलेक्ट्रिकल ट्रेड, इलेक्ट्रिकल ट्रेड से आपको 50 क्वेश्चन आएंगे, तो आपको सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रिकल ट्रेड और कंप्यूटर पर आपको ध्यान देना होगा। रीजनिंग तो आपका अच्छा होगा ही, रीजनिंग रीजनिंग पर उतना ध्यान नहीं देना है, आपको सबसे ज़्यादा कंप्यूटर और इलेक्ट्रिकल ट्रेड पर ध्यान देना है। और एक आपको हिंदी पर, अगर आपने ये जो मैंने बताया हिंदी, कंप्यूटर और इलेक्ट्रिकल 50 15 कितना होता है, पैंसठ और दस, पैंसठ और दस होता है पचहत्तर। तो यहाँ से ये तीनों टॉपिक से आपके पचहत्तर और रीजनिंग तो आपका ठीक होगा ही, तो दस और जोड़ लीजिए, यानी कि पचासी क्वेश्चन आपके बन जाएंगे। तो अच्छा खासा, और जीके जीएस एक दो और इंग्लिश एक दो बन गया तो और अच्छा हो जाएगा। लेकिन सबसे ज़्यादा ध्यान आपको इसी सब पर देना।